आखिर क्यूं दुखी रहते हैं मकर राशी वाले इतने सारे दुख क्यूं हैं मकर राशी के जीवन में इस कारेकरम में जानेंगे 2023 से 2025 तक मकर राशी की स्थती कैसी रहेगी इसको शोट शोट हम जानेंगे इस कारेकरम में जो कि आपके लिए शत्रू रहेगी उनसे आपको दूर रहने की अब शक्ता इसके बारे में इस कारेकरम में जानेंगे जैसा कि मित्रों कहते हैं जनम पत्री का हर कोई बाचे करम ना बाचे कोई यानि कि देखा जाए तो आपको 2023 से और 2025 तक शनी आपके धन भाव में बैठें जो कि नॉर्मल है यानि कि आपके उपर अभी तक सनी की साड़े साती लगी थी और लगी है अभी तक और 2023 में भी आपके उपर कहीं न कहीं लगेगी लेकिन नॉर्मल रहेगी यहाँ पर से आपको धन में ब्रिद्धी दिखाई देगी साती साथ आपका परिवार में भूमी निर्मान भूमी खरीदने का 2023 से 2025 या वाहन खरीदने का आपका योग बनता है साती साथ सनी की सब्तम दिर्ष्टी आपके कहीं न कहीं अस्टम भाव में या तो आपको पैत्रिक धन प्राप्त होगा या आपके ससुरौाल से कुछ ना कुछ आपको आर्थिक रूप से लाब होने वाला है 2023 से 2025 में शनी की अगर देखी जाए तो दसम जो दिर्ष्टी है वो देखी जाए तो लाब वाव में यानि 2023 से 2025 में मकर राची वाले जो निर्ने लेंगे वो उनके भविश्य के लिए बड़े लाब करें होंगे जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो आगे चलके आपको बहुत बाचे करम ना बाचे कोई तो अभी आपको कुछ ड्रोवेक भी सुधारने तो और अच्छा हो जाएगा तो अब बात करते हैं गुण और अवगुण के बारे में यानि कि पूरा कारे करम आप मकर राशी के लिए अब आपको जो राशी देखनी है इस कारे करम में वो जनम करम के दाता है नियाए दीश है यानि कि अच्छे को अच्छा रिजल्ट देते हैं बुरे को बुरा रिजल्ट देते हैं मकर राशी में एक खास बात है मित्रो मकर राशी में मंगल जो कैली जीये की नवगरों के सेना पती है वो इस राशी में जाकर उचके हो जाते हैं या यानि कि मकर राशी वालों को घर के काम भी आते हैं, खाना बनाना भी आता है, कपड़े दोने भी आते हैं, काम कैसे करना भो भी आता है, तकनी की चीजें भी आती हैं, यानि कि बिजली के काम भी घर के कर लेते हैं, बहुत बार कूलर भी खुदी बना लेते हैं, पंके भी ख जो मकर राशी वाले होते हैं उनमें इंट्यूशन पावर बहुत जबरदस्त होती है यानि कि व्यक्ति को पैचानने की कला व्यक्ति किस तरह का है दो मिंट इसनके साथ जो बैट जाएगा तो यह पैचान जाएंगे यह व्यक्ति जूटी बढ़ाई कर रहा है चापलूसी कर प्रोपर्टी कौन सा प्रोजेक्ट आगे चलके कितना धन दे सकता है यह जो इंट्यूशन पावर मकर राशी में बहुत जबरदस्त होती है साथी साथ मकर राशी वाले देखा जाए तो भाशा में इनका कमांड बहुत जबरदस्त होता है यानि कि भाशा ग्रामर उसके सा हैं अक्सर मकर राशी वाले देखा गया और भाशा में कमांड अच्छी है हिस्ट्री की पकड़ अध्यात्म की पकड़ राजनीती की पकड़ इनके पास जबरदस्त होती है साथी साथ मकर राशी में राश्ट भक्ती कूट-कूट के भरीवी होती है यानि कि यह बड़े त कि आपको लगदा होगा कि यह बहुत आलसी जीव है लेकिन मकर एक तो इनके अंदर ठहराव होता है किसी भी डिसीजन को सोच समझ के रहते हैं जैसे मकर होता है ना पानी के बाहर मूँ खोल के आराम से लेटा हुआ होता है तो लोग समझते हैं यह आलसी है यह निकमा है ल हाँ मकर राशी में एक चीज़ देखिए कि इनके हर काम में बिगन बादा होती तो थोड़ी बहुत है थोड़ा बहुत कलेस इनके काम होते हैं लेकिन होते हैं ये देखा गया है साथी साथ देखा जाए तो मकर राशी वाले अपनी धुनके पक्के होते हैं जो सोच लिया वह लोग कितना ही इनको मना करे कितना ही बोले लेकिन पर कोई फराग नी पड़ता है जैसे मकर होता है आराम से पानी के बार बैठा जाब मछली उनके सामने निकलती एक्दम से जपट्टा मौल लेता है इसी तरह से ये बड़े ध्धून के लोग होते हैं एकागर चित्ता से भरपूर होते हैं और थोड़े से जिद्धी सवाव भी कहा जा सकता है इनको यानि कि यह जो सोच लेते हैं वही करते हैं दूसरे की बात नहीं सुनते हैं इन लोगों का भग्योदे अगर देखा जाए तो पर्थम संतान के बाद होता है यानि पहली संतान इनके ल वाद विवाद रहता है बाकी और लोगों से इनके वाद विवाद नहीं रहते हैं बस भाई बेनों से थोड़े से मानसिक वाद विवाद रह सकते हैं अब बात कर लेते हैं मकर राशी वाले जो जाता का भाग्योदे कब होता है तो पहला तो पर्थम संतान के बाद ही होता यानि इस समय पे इनको अच्छा धन मिलेगा अच्छा पद प्रमोशन मिलेगा या जो ये चाहते हैं शादी के बारे में चाहते हैं या जो ये चाहते हैं वो इच्छा पूर्ती होती है यानि 29 साल से लेकर 36 साल संतान के बाद ऐसा कह ले सकते हैं या फिर 50 से लेकर 56 साल के बी राशियों से इनकी बंती नहीं है, विचारिक मदबेद रहते हैं, इन राशियों से अगर मकर राशी वालों ने फानेंस से संबंदी दिया, पार्टनर्शिप कर ली तो वो पार्टनर्शिप तूटने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं, घर के अंदर भी ब्लर्ड रिलेशन में भी मेश राशी, सिंग राशी, कन्या राशी, करक राशी के अगर लोग पाए जाते हैं, तो इनसे इनके विचारिक मदबेद बहुत ज़्यादा रहते हैं, अब बात कर लेते हैं, कि मकर राशी को क्यों मिलते हैं जीवन में इतने दुख, क्या कारण रहा, तो इनके दो ही कारण होते हैं मकर राशी के, पहला होता है जिद्धी स्वभाव, यानि कि ये किसी की बात नहीं सुनते, बहुत बार ये अपनी घरवाली की बात नहीं सुनते, बच्चों की बात नहीं सुनते, जो इनको करना है, करना ही है, यानि कि जिद्धी मकर राशी वाले बहुत एक्टिव और सक्सस्पूल मिलेंगे बहुत से मकर राशी वालों को लोग आलसी कहेंगे बहुत लेट लटीफी में काम करेंगे आज कोई काम दे दो तो वो कहीं न कहीं करतें करतें करके साथ दिन दस दिन में वो काम पूरा होगा यानि आलस पन से भ पर अच्छा सूट नहीं करता क्योंकि शनीदेव की राशी है मैनती राशी है तो मित्रों इस कारेकरम में बाद इतना ही मुझे दीजे जाया जय माता दी